नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rewantraj mathematics में। दोस्तों ठीक तीन बज चुके हैं और आप सभी को पता है कि अपना तीन बजे जो लाइव टेस्ट होता है दोस्तों, मेगा टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। मेरे प्यारे साथियों, आप सभी को गोगा नवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए दोस्तों, तीन बज चुके हैं, जितने लोग लाइव आ चुके हैं एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए। फिर इस बेहतरीन टेस्ट की शुरुआत करते हैं दोस्तों। जीके के कुल 50 क्वेश्चनों का मैं एक मॉडल पेपर लेकर आया हूं आपके सामने। तो चलिए दोस्तों, बताइए आवाज़ एकदम क्लियर है क्या, वीडियो एकदम क्लियर है क्या दोस्तों? उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलिए जल्दी से कमेंट कर दीजिए दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए आवाज़ वीडियो क्लियर है क्या। जो चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। चलिए दोस्तों, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं 101 से लेकर के 150 तक के कुल 50 जीके के क्वेश्चन हैं। आपके कितने क्वेश्चन से होते हैं ये भी आपको लास्ट में बता के जाना है। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। आज का अपना पहला क्वेश्चन है, पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम किस जिले में लागू हुई? ऑप्शन है आपके जयपुर, नागौर, अजमेर या करौली। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके सामने अवेलेबल है, पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम किस जिले में लागू हुई थी? जयपुर, नागौर, अजमेर या करौली। आपको सवाल नंबर एक का राइट आंसर कमेंट करना है। चलिए दोस्तों, सभी दोस्तों को कमेंट करना है पहले का राइट आंसर। दोस्तों बहुत बढ़िया, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन नागौर से इसकी शुरुआत हुई थी पंचायती राज व्यवस्था की सर्वप्रथम। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखिए दोस्तों, राजस्थान में जिलों की संख्या कितनी है? आपको ये बताना है कि राजस्थान में कुल कितने ज़िले हैं। ऑप्शन है तीस, इकतीस, तैंतीस या चौंतीस। सभी को आना चाहिए क्वेश्चन दोस्तों, इतने सरल क्वेश्चन भी आते हैं। कई विद्यार्थी कमेंट करते हैं कि सर हार्ड क्वेश्चन लाइए। दोस्तों सारे ही हार्ड क्वेश्चन नहीं आते हैं पेपर में, ठीक है ना, सरल सवाल भी आते हैं। बहुत बढ़िया, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कितने ज़िले हैं दोस्तों? तैंतीस ज़िले हैं राजस्थान में कुल। ये सभी को सामान्य जानकारी आती होगी। चलिए 103 करंट अफेयर्स का सवाल है, ये पुराना है इसलिए इसको छोड़ देते हैं। 104 में आ जाइए। जिले में पंचायती राज का, पंचायती राज की शीर्ष संस्था कौन सी है? नगर परिषद, नगर निगम, पंचायत समिति या जिला परिषद? ये बताइए जल्दी से। जिले में पंचायती राज की शीर्ष संस्था कौन सी होती है? आपको कमेंट करना है 104 का राइट आंसर। चलिए सभी दोस्तों को कमेंट करना है, लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों।
बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिला परिषद जिले में पंचायती राज की शीर्ष संस्था मानी जाती है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। जिन दोस्तों ने डी ऑप्शन बताया बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़िए दोस्तों, 105 नंबर, निम्न में से कौन सा खाद्यान्न राजस्थान में सर्वाधिक पैदा होता है? निम्न में से कौन सा खाद्यान्न राजस्थान में सर्वाधिक पैदा होती है, जिसकी पैदावार होती है? गेहूं, बाजरा, चावल या जौ। 105 का राइट आंसर बताइए दोस्तों। 105 नंबर आपके सामने अवेलेबल है प्यारे साथियों, आपको कमेंट करना है 105 का राइट आंसर। चलिए बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, बाजरा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर्वाधिक पैदावार बाजरा की होती है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, खोदरीबा प्रसिद्ध है। खोदरीबा किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तांबे के लिए, एस्बेस्टोस के लिए, फेल्सपार के लिए या, या लोहे के लिए? जल्दी से बताइए 106 का राइट आंसर क्या होगा। खोदरीबा जो खान है दोस्तों वो किसके लिए फेमस है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। 106 नंबर का राइट आंसर बताना मेरे प्यारे साथियों, सभी को कमेंट करना है। 106, 106 का राइट आंसर बताइए दोस्तों क्या हो जाएगा। चलिए तांबे के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number A correct answer रहेगा। खोदरीबा तांबे के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मोसर क्या है? 107 नंबर आपके सामने अवेलेबल है।
हाँ हमारे चैनल पे ऑनलाइन कोर्स चल रहा है अभी।
मोसर क्या है? अरावली की जनजाति, सती से संबंधित, मृत्यु भोज की प्रथा, एक झील का नाम।
नौ बजे से क्लास आती है।
जल्दी से कमेंट कीजिए राइट आंसर क्या हो जाएगा 107 का।
हाँ नौ बजे रीजनिंग चलती है।
मोसर क्या है दोस्तों?
लाइव टेस्ट आएगा जीके का।
चलिए
उसके बाद में वो सारे सारे के सारे वो उस पर जो
मृत्यु भोज की प्रथा है दोस्तों, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। काफी लोगों ने सही बता दिया था 107 का सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आगे बढ़िए 108 में दोस्तों, एक बार कमेंट करके बता दीजिए मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। फिर दोस्तों 108 में आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे साथियों।
इस पर वीडियो नंबर।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए 108 नंबर, गणेश जी का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? धौलपुर, भरतपुर, अलवर या सवाई माधोपुर? जल्दी से बताइए गणेश जी का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? स्थित है 108 नंबर आपके सामने अवेलेबल है मेरे प्यारे साथियों। राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। 108 का राइट आंसर कमेंट करना है दोस्तों। चलिए 108 का राइट आंसर क्या हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों?
डी ऑप्शन हो जाएगा। गणेश जी का जो प्रसिद्ध मंदिर है वह किस जिले में है? सवाई माधोपुर में है। डी ऑप्शन जिन लोगों ने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखिए जगह, सागड़ी प्रथा किस प्रथा का दूसरा नाम है? ऑप्शन देखिए दोस्तों, देवदासी, बंधुआ मजदूर, बाल विवाह या सती प्रथा। सागड़ी प्रथा जो है वह किस प्रथा का दूसरा नाम है? जल्दी से बताइए कमेंट करके। 109 नंबर आपके सामने अवेलेबल है मेरे प्यारे साथियों। 109 नंबर का राइट आंसर आपको कमेंट करना है कि सागड़ी प्रथा जो है उसका दूसरा नाम क्या है दोस्तों, 109 नंबर का। चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी से कमेंट कर दीजिए, कोई भी विद्यार्थी पीछे नहीं रहना चाहिए, इसके लिए आप शेयर कीजिए सभी दोस्तों को। लाइव अभी कम है, शेयर कर दीजिए दोस्तों। चलिए बंधुआ मजदूर इसका राइट आंसर रहेगा। बी ऑप्शन काफ़ी लोगों ने बताया, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। सागड़ी प्रथा का दूसरा नाम है बंधुआ मजदूर, ठीक है। चलिए अगला है प्रश्न आपका, पटुओं की हवेली कहाँ पर स्थित है? जैसलमेर में, कोटा में, धौलपुर में या जोधपुर में? 110 नंबर क्वेश्चन है कि पटुओं की हवेली कहाँ पर स्थित है। कितनी बार ये क्वेश्चन आ चुका है दोस्तों, जैसलमेर, कोटा, धौलपुर और जोधपुर। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए इसका राइट आंसर दोस्तों सभी को पता है, जैसलमेर हो जाएगा। सभी का राइट आंसर है ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ए ऑप्शन, ठीक है। अगला देखना 111 नंबर आ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कवि पृथ्वीराज चौहान का मित्र था? निम्नलिखित में से कौन सा कवि पृथ्वीराज चौहान का मित्र था? जयानक, चंद्रशेखर, मेरुतंग या चंद्र बरदाई। राइट आंसर क्या हो जाएगा 111 का? क्वेश्चन नंबर 111 आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, 111 राइट आंसर क्या हो जाएगा सभी को कमेंट करना है दोस्तों, लाइक और शेयर करना है दोस्तों। चलिए 111 का राइट आंसर चंद बरदाई हो जाएगा दोस्तों। डी ऑप्शन जिन लोगों ने बताया है पृथ्वीराज चौहान का मित्र चंद बरदाई, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। जिन दोस्तों ने डी बताया बहुत बहुत स्वागत सभी का दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखना, राजस्थान दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? दोस्तों राजस्थान दिवस जो है वह कब मनाया जाता है? 15 अगस्त, 26 जनवरी, 2 अक्टूबर या 30 मार्च। अब आपके सामने चार ऑप्शन आ चुके हैं कि 15 अगस्त, 26 जनवरी, 2 अक्टूबर या 30 मार्च। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों ये कमेंट करना है। 112 का राइट आंसर।
चलिए 112 का राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है दोस्तों। राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? 30 मार्च को। काफ़ी लोगों ने सही जवाब दिया था, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान कहाँ पर स्थित है? राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान कहाँ पर स्थित है? जोधपुर, बीकानेर, जयपुर या अजमेर। जोधपुर, बीकानेर, जयपुर या अजमेर, ये आपके चार ऑप्शन हैं। क्वेश्चन नंबर 113 आपके सामने अवेलेबल है। राइट आंसर क्या होगा आपको कमेंट करना है। चलिए फटाफट से कमेंट करके मेरे पास भेज दीजिए दोस्तों 113 का राइट आंसर। बहुत बढ़िया, 113 का राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। जोधपुर में स्थित है राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान। ठीक है, अगला देखिएगा 114, संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर स्थित है? संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? मकराना, राजसमंद, जयपुर या किशनगढ़। मकराना, राजसमंद, जयपुर या किशनगढ़, ये ऑप्शन है आपके सामने। संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी कहाँ पर स्थित है ये बताना है। 114 का राइट आंसर। चलिए इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों किशनगढ़, करेक्ट आंसर रहेगा किशनगढ़। 114 का डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। सफेद संगमरमर जो है मकराना का प्रसिद्ध है, लेकिन संगमरमर की सबसे बड़ी मंडी की बात करें तो किशनगढ़ इसका राइट आंसर रहेगा। अगला देखिएगा, राजस्थान की विधानसभा के अध्यक्ष, ये दोस्तों करंट का है, अभी बाद में देखेंगे करंट अफेयर्स, एक दिन आपको मैं पढ़ाऊंगा।
हाँ।
राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष ये भी चेंज हो गए हैं। आगे बढ़िए
मैं ये रहा हूँ नीचे।
117 देखिए। चलिए 117 नंबर है कि बनी ठणी चित्रशैली किस स्थान से संबंधित है? ऑप्शन आपके हैं उदयपुर, किशनगढ़, कोटा या बूंदी। बनी ठणी चित्रशैली किस स्थान से संबंधित है दोस्तों ये बताना है। 117 में क्या आंसर होगा? चलिए बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन जिस जिन दोस्तों ने बताया है बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों, किशनगढ़ बनी ठणी चित्रशैली किशनगढ़ से संबंधित है। आगे बढ़िए, 118 नंबर आपके सामने आ चुका है। निम्न में से किस जिले में मेवाड़ी सामान्यतः नहीं बोली जाती है? दोस्तों नहीं बोली जाती है ये पता करना है। उदयपुर, पाली, भीलवाड़ा या चित्तौड़। जल्दी से बताइए 118 का राइट आंसर क्या हो जाएगा?
मेवाड़ी सामान्यतः कहाँ नहीं बोली जाती है? चलिए राइट आंसर रहेगा दोस्तों बी ऑप्शन, पाली में जो है दोस्तों वह मेवाड़ी भाषा नहीं बोली जा, मेवाड़ी बोली नहीं बोली जाती है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है विजयदान देथा किस भाषा के लेखक हैं? विजयदान देथा किस भाषा के लेखक? हिंदी, संस्कृत, गुजराती या राजस्थानी? 119 का राइट आंसर बताएं दोस्तों, ऑप्शन चार आपके सामने अवेलेबल है। 119 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? विजयदान देथा किस भाषा के लेखक हैं? चलिए 119 का जल्दी से कमेंट करें। बिल्कुल डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थानी भाषा के जो है लेखक हैं विजयदान देथा। ठीक है, डी ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है दोस्तों डी। दोस्तों लाइक शेयर करो, लाइव की संख्या लगातार बढ़नी चाहिए दोस्तों, लाइक और शेयर करते रहो। 120 नंबर है, राजस्थान की किस पोशाक को राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है? अंगरखा, मेवाड़ी पगड़ी, जोधपुरी कोट या जयपुरी सापा? 120 का राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। राजस्थान की किस पोशाक को अंतर्राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है? बहुत ही बढ़िया friends, very good. Right answer हो जाएगा जोधपुरी कोट। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। जोधपुरी कोट को जो है राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त है दोस्तों, सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, अगला देखिए, किस स्थान किस महान योद्धा ने मोहम्मद गोरी को तराइन के प्रथम युद्ध में परास्त किया था? वह कौन सा महान योद्धा था जिसने मोहम्मद गोरी को तराइन के प्रथम यानी पहले युद्ध में परास्त किया था, हराया था? पृथ्वीराज चौहान, बप्पा रावल, राणा कुंभा या राणा उदय सिंह? 121 का राइट आंसर बताओ दोस्तों। 121 नंबर आपके सामने अवेलेबल है। किस महान योद्धा ने मोहम्मद गोरी को तराइन के प्रथम युद्ध में हराया था? चलिए बहुत बढ़िया, जल्दी से कमेंट करना है, सभी साथियों को कमेंट करना है दोस्तों। 121 का ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को तराइन के प्रथम युद्ध में हराया था। अगला देखिए 122, राजस्थान का ये भी करंट बेस्ड क्वेश्चन है दोस्तों। अभी शिक्षा मंत्री कौन है? गोविंद सिंह डोटासरा है। ठीक है, आगे बढ़िए 123 में आ जाइए। विराट नगर किस जनपद की राजधानी थी? अंग, गंधार, मगध या मत्स्य? 123 नंबर देखिए दोस्तों, विराट नगर किस जनपद की राजधानी थी? अंग, गंधार, मगध या मत्स्य?
चलिए डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 123 में डी जिन्होंने बताया बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़िए, बसंतगढ़ का शिलालेख किस वंश से संबंधित है? सोलंकी, चौहान, राठौड़ या चावंडा? जल्दी से बताइए। बसंतगढ़ का शिलालेख किस वंश से संबंधित है दोस्तों? सोलंकी, चौहान, राठौड़ या चावड़ा? बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 124 में डी ऑप्शन जिन्होंने बताया डी ऑप्शन करेक्ट आंसर है दोस्तों, 124 का डी ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है दोस्तों। अजमेर के तारागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? अजय देव, पृथ्वीराज चौहान, राणा कुंभा या सवाई जयसिंह? अजय देव, पृथ्वीराज चौहान, राणा कुंभा या सवाई जयसिंह, अजमेर के तारागढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? जल्दी से कमेंट करना है 125 का। बहुत बढ़िया, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 125 में जिन्होंने ए बताया बिल्कुल करेक्ट है। 126 में चल रहे हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, विश्नोइयों के धर्म संस्थापक कौन थे? ऑप्शन किस प्रकार से हैं? भक्त रैदास, बाबा रामदेव, पाबूजी या जाम्भोजी? जल्दी से कमेंट करके बताइए 126 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों। विश्नोइयों के धर्म संस्थापक, बहुत बढ़िया, सभी दोस्तों को कमेंट करना है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जाम्भोजी डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों, डी। ठीक है, आगे बढ़िए दोस्तों, अगला क्वेश्चन 127, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ पर स्थित है? शाहपुरा, नारायणा, पुष्कर या सलेमाबाद? 127 का राइट आंसर बताना है दोस्तों, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ पर स्थित है? चलिए जल्दी से कमेंट कर दीजिए 127 का। बहुत ही बढ़िया, सलेमाबाद डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ पर है? सलेमाबाद में है दोस्तों, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है 127 का डी ऑप्शन। ठीक है, समझ में आ गई बात, आगे बढ़िए अगला क्वेश्चन 128 देखिए, निम्नलिखित में से कौन लोक देवता की श्रेणी में नहीं आता है? चार ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन लोक देवता की श्रेणी में नहीं आता है? गोगा जी, पाबू जी, तेजा जी या गणेश जी? 128 का कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है दोस्तों। 128 नंबर क्वेश्चन आप सभी के सामने अवेलेबल है।
चलिए जल्दी से बताइए 128 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? वेरी गुड, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। गणेश जी लोक देवता नहीं है दोस्तों, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे देखिए एक सौ उनतीसवां, निम्न में से कौन सी प्रथा मृत्यु से संबंधित नहीं है? चार प्रथाएं दे रखी है, कौन सी प्रथा मृत्यु से संबंधित नहीं है ये बताना है। बाल व दाढ़ी मुंडवाना, उठावना, रस्म पगड़ी या दस्तूर। जल्दी से बताइए एक सौ उनतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कौन सी प्रथा मृत्यु से संबंधित नहीं है ये बताना है दोस्तों एक सौ उनतीस का। चलिए बहुत बढ़िया, सभी को कमेंट करना है, कोई भी विद्यार्थी बिना कमेंट के नहीं रहे दोस्तों, सभी को लाइक और शेयर कर देना है। वेरी गुड, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। दस्तूर जो है वह सगाई वगैरह से संबंधित है, मृत्यु से संबंधित नहीं है। डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा एक सौ उनतीस का डी ऑप्शन। ठीक है, आगे बढ़िए 130 में, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य होली पर्व से संबंधित है? होली पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? घेर, भंगड़ा, कथक या भरतनाट्यम। 130 नंबर आपके सामने अवेलेबल है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 130, 130। निम्न में से कौन सा नृत्य होली पर्व से संबंधित है? चलिए जल्दी से बताइए राइट आंसर। बहुत ही बढ़िया, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। घेर जो है वह होली पर किया जाने वाला नृत्य है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। 130 में जिन्होंने ए बताया बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, 131 में आ जाइए। राजस्थान के किस राजा को हिंदू पद कहा गया था? जोधपुर का महाराज जसवंत सिंह प्रथम, मेवाड़ का महाराणा प्रताप, मारवाड़ का मालदेव या आमेर का मान सिंह। किसे हिंदू पद कहा गया था दोस्तों? राजस्थान के किस राजा को हिंदू पद कहा गया था? 131 नंबर आपके सामने अवेलेबल है, राइट आंसर आपको कमेंट करना है। चलिए बहुत बढ़िया, राइट आंसर बी ऑप्शन रहेगा दोस्तों। मेवाड़ का महाराणा प्रताप को हिंदू पद कहा गया है। बी ऑप्शन जिन दोस्तों ने 131 में बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला 132 पे चल रहे हैं अब हम। हुरडा किस रियासत में स्थित था? हुरडा किस रियासत में स्थित था? मारवाड़, जयपुर, मेवाड़ या कोट, कोटा? ये बताना है 132 का राइट आंसर। हुरडा किस रियासत में स्थित था दोस्तों? 132 नंबर आपके सामने अवेलेबल है, सभी दोस्तों को जी जान से कमेंट करना है।
चलिए 132 का राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। हुरडा जो है दोस्तों मेवाड़ रियासत में था, मेवाड़ रियासत में स्थित था। 132 का सी ऑप्शन जिन दोस्तों ने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। 133 की तरफ बढ़ रहे हैं अब दोस्तों। राज्यपाल अपने कार्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? 133 राजनीति से संबंधित है। राज्यपाल अपने कार्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? राष्ट्रपति, राज्य विधानसभा, संसद या राज्य की जनता। 133 का राइट आंसर बताना आप सभी को। राज्यपाल अपने कार्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है ये बताना दोस्तों। 133 में जल्दी से कमेंट कीजिए। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए राइट आंसर रहेगा राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होता है। जिन दोस्तों ने 133 में ए बताया है बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ रहा हूं दोस्तों 134 की तरफ। रोज टेस्ट दिए दोस्तों, तीन बजे डेली अपना टेस्ट होता है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन थे? ऑप्शन देखिए, पहला है महाराणा भूपाल सिंह, दूसरा ऑप्शन है हरिभाऊ उपाध्याय, तीसरा ऑप्शन है सरदार गुरमुख निहाल सिंह, चौथा ऑप्शन है सरदार जोगेंद्र सिंह। 134 का राइट आंसर बताओ, राजस्थान के प्रथम राज्यपाल कौन बने? चलिए सभी को आना चाहिए दोस्तों, बहुत इजी क्वेश्चन है। एक सौ चौंतीस वहां जल्दी से बताइए। बहुत ही बढ़िया, सी ऑप्शन काफी लोग बता रहे हैं, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। सरदार गुरमुख निहाल सिंह, निहाल सिंह जो है राजस्थान के प्रथम राज्यपाल बने थे। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों, जिन्होंने सी बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आगे बढ़िए दोस्तों, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, राज्यपाल, मुख्य न्यायाधीश या प्रधानमंत्री। 135वें का राइट आंसर कमेंट करो भाई। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है ये बताना आपको। चलिए बहुत बढ़िया, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति जो है दोस्तों न्यायाधीश की नियुक्ति करता है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर है। आगे बढ़िए एक सौ छत्तीसवें में महाराणा प्रताप पुरस्कार किससे संबंधित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है पुरस्कारों का। महाराणा प्रताप पुरस्कार किससे संबंधित है? खेल कूद से, साहित्य से, पत्रकारिता से या विज्ञान से? 136 का राइट आंसर बताओ भाई। महाराणा प्रताप पुरस्कार किससे संबंधित है? चलिए बहुत बढ़िया, 136 का राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। खेल कूद से संबंधित है महाराणा प्रताप पुरस्कार। ए ऑप्शन जिन्होंने बताया बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कायस्थ जाति की निम्नलिखित में से कौन सी उपजाति राजस्थान की मूल निवासी है? माथुर, भटनागर, श्रीवास्तव या सक्सेना?
कायस्थ जनजाति की निम्नलिखित में से कौन सी उपजाति राजस्थान की मूल निवासी है? जल्दी से बताइए। एक सौ सैंतीस का राइट आंसर। चलिए सभी दोस्तों को कमेंट करना है। एक सौ सैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए आप एक सौ सैंतीस का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा माथुर। ठीक है, ए ऑप्शन जिन्होंने बताया बिल्कुल सही। आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से कौन राजस्थान के प्राचीनतम निवासी हैं? मीणा, गरासिया, भील या बलाई। कौन सी जनजाति या कौन सी जाति राजस्थान की प्राचीनतम निवासी है? जल्दी से बताइए। 138 का राइट आंसर। चलिए राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। 138 का ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा दोस्तों। 138 में सी जिन्होंने बताया बिल्कुल करेक्ट आंसर है सी। ठीक है, आगे बढ़िए दोस्तों। वल्लभ संप्रदाय का राजस्थान में प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? जयपुर, नाथद्वारा, चित्तौड़ या उदयपुर। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वल्लभ संप्रदाय का राजस्थान में प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है? जयपुर, नाथद्वारा, चित्तौड़ या उदयपुर। जल्दी से बताइए एक सौ उनचालीस का राइट आंसर। सभी को कमेंट करना है दोस्तों। एक सौ उनचालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, एक सौ उनचालीस का बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है दोस्तों। वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख केंद्र जो प्रसिद्ध केंद्र है नाथ द्वारा में स्थित है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। अगला बढ़ते हैं दोस्तों 140। राजस्थान का कौन सा राज परिवार एक लिंग जी का उपासक रहा है? राजस्थान का इनमें से कौन सा राज परिवार एक लिंग जी का उपासक रहा है? मेवाड़, मारवाड़, बीकानेर या जयपुर। 140 नंबर आपके सामने अवेलेबल हो चुका है दोस्तों। कुल 50 जीके के क्वेश्चन देखने वाले हैं इस मॉडल टेस्ट पेपर में। डेली तीन बजे अपना मॉडल टेस्ट पेपर आता है लाइव दोस्तों, सभी डेली जुड़ जाया कीजिए। चलिए 140 का राइट आंसर मेवाड़ रहेगा। मेवाड़ का राज परिवार एक लिंग जी का उपासक रहा है दोस्तों। ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा ए। 141 में आइए, रावत भाटा बांध किस जिले में स्थित है? रावत भाटा बांध किस जिले में स्थित है? ऑप्शन देखिए कोटा, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ या धौलपुर। जल्दी से बताइए 141 का राइट आंसर क्या हो जाएगा। सभी दोस्तों को कमेंट करना है, लाइक और शेयर करना है दोस्तों। डेली आपके लिए टेस्ट और क्लासें लेके आ रहे हैं, आपका फर्ज बनता है आप इनको अटेंड करें और लाइक और शेयर करें। चलिए 141 का राइट आंसर सी ऑप्शन रहेगा। रावत भाटा बांध चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 141 का। 142 में आ जाइए अब, राजस्थान में प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय किस जिले में स्थापित किया गया? बीकानेर, जोधपुर, कोटा या अजमेर। 142 का राइट आंसर बताओ भाई।
प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय किस जिले में स्थापित होगा या हो चुका है? जल्दी से बताइए। चलिए 142 का जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा? वेरी गुड, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अजमेर में केंद्रीय प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थापित हुआ है। ठीक है, आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन है, भोराट का पठार कौन सा क्षेत्र कहलाता है? दोस्तों अच्छी प्रकार से पढ़ा होगा, भोराट का पठार कौन सा क्षेत्र कहलाता है? पहला ऑप्शन है तारागढ़ से रघुनाथगढ़ के बीच का क्षेत्र, दूसरा है कुंभलगढ़ से मुंबई के बीच का क्षेत्र, तीसरा है कुंभलगढ़ से गोगुंदा के बीच का क्षेत्र, चौथा है रघुनाथगढ़ से गोगुंदा के बीच का क्षेत्र। 143 का राइट आंसर आप सभी दोस्तों को कमेंट करना है। अब 143 का भोराट का पठार कौन सा क्षेत्र कहलाता है? चलिए 143 का सी ऑप्शन काफी राइट आंसर बता रहे हैं, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुंभलगढ़ से गोगुंदा तक के बीच का क्षेत्र भोराट का पठार कहलाता है, भोराट का क्षेत्र कहलाता है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है 143 का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों 144, थार का कल्प वृक्ष के नाम से प्रसिद्ध कौन सा वृक्ष है? थार का कल्प वृक्ष पीपल, खेजड़ी, बबूल या खेर। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा 144 का। थार का कल्प वृक्ष के नाम से प्रसिद्ध कौन सा वृक्ष है? बहुत बढ़िया, वेरी गुड। चलिए 144 का राइट आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा खेजड़ी। दोस्तों खेजड़ी का मैंने वैज्ञानिक नाम बताया था, आप बताइए कमेंट करके। कल या परसों के मॉडल टेस्ट पेपर में मैंने बताया था खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम। अब आप मुझे कमेंट करके वापस बताओ कि खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है। चलिए 144 में मैं आपसे पूछ रहा हूं कि वैज्ञानिक नाम क्या है खेजड़ी का। दोस्तों दोस्तों खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम होता है प्रोसोपिस सिनेरेरिया। क्या होता है? प्रोसोपिस सिनेरेरिया। जिनको याद नहीं है वो याद रखेंगे। 145 में आ जाइए। राजस्थान में सर्वाधिक तापीय विद्युत कहाँ पर पैदा होती है? सिंगरौली, कोटा थर्मल, अनूपगढ़ या रिहंद। जल्दी से बताइए 145 का राइट आंसर। राजस्थान में सर्वाधिक तापीय विद्युत कहाँ पर पैदा होती है? 145, सॉरी 145 का राइट आंसर बताना है, क्या हो जाएगा? Kota thermal, B option right answer होगा 145 का। अब आ जाइए 146 में। निम्नलिखित में से कौन सा आभूषण स्त्रियां उनके सिर पर पहनती है? इनमें से सिर पर पहना जाने वाला स्त्रियों का कौन सा आभूषण है? झुमका, बाजूबंद, बोरला या सटका। जल्दी से बताइए 146 का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों।
सिर पर पहना जाने वाला आभूषण कौन सा है? चार ऑप्शन आपके सामने, झुमका, बाजूबंद, बोरला या सटका। सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, आभूषण मैंने ट्रिक से बहुत अच्छे पढ़ाए हैं। चलिए बोरला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, माथे पर या सिर पर बोरला बांधा जाता है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर रहेगा, 146 का सी। ठीक है, एक सौ सैंतालीस में आ जाइए, कुल 50 परसेंट है। पुष्कर मेला कब मनाया जाता है, कब भरता है या मनाया जाता है? बैसाख पूर्णिमा को, कार्तिक पूर्णिमा को, फाल्गुन पूर्णिमा को या भाद्रपद पूर्णिमा को? एक सौ सैंतालीस का राइट आंसर बताओ देखे सब लोग, सभी को कमेंट करना है, पुष्कर मेला कब भरता है? चलिए बहुत बढ़िया, वेरी गुड। कार्तिक पूर्णिमा को भरता है दोस्तों पुष्कर मेला, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कार्तिक पूर्णिमा को। 148 नंबर आपके सामने है। राजस्थान के किस मेले को लखी मेले के रूप में जाना जाता है? चार ऑप्शन है। 148 क्या था? लखी मेले के रूप में किसे जाना जाता है? राजस्थान के किस मेले को लखी मेले के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है गोगा मेड़ी, केला देवी, पुष्कर या रामदेवरा। जल्दी से बताइए 148 का राइट आंसर। चलिए 148 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करना है मेरे प्यारे साथियों, आप सभी को कमेंट करना है, सभी दोस्तों को। बिल्कुल बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। केला देवी का जो मेला भरता है उसे लखी मेले के रूप में जाना जाता है। एक सौ उनपचास पे आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सी मारवाड़ी बोली का साहित्यिक रूप कौन सा है? निम्नलिखित में से कौन सी, निम्नलिखित में से मारवाड़ी बोली का साहित्यिक रूप कौन सा है? ऑप्शन है अपभ्रंश, डिंगल, हिंदी या मेवाड़ी। एक सौ उनपचास का राइट आंसर बताना अभी। निम्नलिखित में से मारवाड़ी बोली का साहित्यिक रूप कौन सा है दोस्तों? चलिए एक सौ उनपचास का राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे दोस्तों, सभी लोग। बहुत बढ़िया, डिंगल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। डिंगल का जो मारवाड़ी बोली है उसका साहित्यिक कौन सा रूप है? डिंगल रूप है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। आगे बढ़िए, आज का अंतिम प्रश्न जीके का, मेवाड़ के किस महाराणा ने संगीत पर ग्रंथ लिखे थे? दोस्तों रात को, रात को 9 बजे आपकी क्लास है दोस्तों रीजनिंग की, जिसमें हम पढ़ रहे हैं क्या कथन और निष्कर्ष। जिन्होंने कल का लाइव सेशन नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, आज वाला तभी समझ में आएगा जब कल का आपका देखा हुआ होगा। ठीक है, जरूर ज्वाइन करना है। 150 में आ जाइए। मेवाड़ के किस महाराणा ने संगीत पर ग्रंथ लिखे थे? ऑप्शन है रतन सिंह, महाराणा कुंभा, उदय सिंह या प्रताप। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा 150 का।
चलिए बहुत बढ़िया, सभी को कमेंट करना है दोस्तों, सभी कमेंट करते रहिए मेरे प्यारे साथियों, सभी दोस्तों को कमेंट करना है 150 का राइट आंसर। वेरी गुड, कुंभा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। मेवाड़ पर, सॉरी मेवाड़ के महाराणा कुंभा ने संगीत पर ग्रंथ लिखे, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों ये थे आज के जीके के 50 क्वेश्चन, और 50 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए ईमानदारी से एक बार आप कमेंट करके बताइए। डेली टेस्ट लेके आते हैं आपके लिए जीके का, और बाकी क्लासें इंग्लिश की क्लास दोस्तों कल से यथावत चलेगी। सर की थोड़ी तबीयत खराब हो गई थी, कल से यथावत आपकी चलेगी, ठीक है। रात को 9 बजे जुड़ना मत भूलिएगा दोस्तों। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। चलिए ठीक है, तो ये था जीके का टेस्ट दोस्तों। तैयारी आप करते रहिए, एग्जाम दोस्तों कभी भी हो आपको तैयारी से मतलब है, आप अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। मिलते हैं रात को 9 बजे नए लाइव सेशन के साथ में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत।